अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। पिछले मॉड्यूल में हमने बात की कि for profit organizations non profit subsidiaries create कर सकती हैं ताकि जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, इनकम अर्निंग पर फोकस कर सके और जो सोशल मिशन है वो अनइंटरप्टेड जो है सब्सिडरी उसको परफॉर्म कर सके, उसको अचीव करने की कोशिश करे। बाज़ औक़ात फ्रस्ट्रेशन जो है वो फॉर प्रॉफिट के पार्ट पे नहीं बल्कि नॉन प्रॉफिट जो है उसके पार्ट पे होती है। नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो बाज़ औक़ात लिमिटेड अपने आप को महसूस करती हैं जब उनकी ख़ास तौर पर फाइनेंशियल या फंडिंग स्ट्रीम जो है वो कट ऑफ होती है या डिसरप्ट हो जाती है। जैसे हमने पहले बात की कि बाज़ औक़ात आपको फंडिंग जो है उसको ढूंढना पड़ता है, इंडिविजुअल डोनेशंस, ग्रांट्स जो हैं वो लिमिटेड होती हैं, उनके ऊपर कंडीशंस होती हैं। ऐसे में नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके लोग सोचते हैं कि क्यों ना हम अपनी एक फंडिंग स्ट्रीम जो है वो क्रिएट करें, कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, कोई कंपनी हो, हमारा कोई बिजनेस हो, जहाँ से हम पैसा कमाएं और उसको अपने मिशन को आगे बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करें। क्योंकि नॉन प्रॉफिट अपनी नेचर में सिर्फ एक्सेस रेवेन्यू जनरेट कर सकती है, वो प्रॉफिट अर्न नहीं कर सकती, उसको प्राइवेट गेन्स के लिए यूज़ नहीं कर सकती, उसके अकाउंटेबिलिटी के बहुत सारे इश्यूज़ हैं, तो वो अपने से अलग जो पेरेंट नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है वो अपने से अलग एक फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करती है जो उसकी सब्सिडरी होती है। अब इस हवाले से दिलचस्प चीज़ ये है कि दुनिया के बहुत सारे मुल्कों में इस बारे में कोई लीगल प्रोविज़न मौजूद नहीं है। फॉर एग्ज़ाम्पल पाकिस्तान, पाकिस्तान में ऐसी कोई प्रोविज़न नहीं है। मैंने पिछले मॉड्यूल में किसी में ज़िक्र किया कि पाकिस्तान में कोई बारह तेरह लॉज हैं जो नॉन प्रॉफिट्स को रेगुलेट करते हैं या डील करते हैं, लेकिन उनमें से कोई भी लॉ ये प्रोवाइड नहीं करता कि कब एक नॉन प्रॉफिट और किस तरह से एक फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन अपने साथ सब्सिडरी के तौर पे क्रिएट कर सकती है, दोनों के दरमियान क्या ताल्लुक होगा, किस तरह से प्रॉफिट जो है वो तकसीम होगा, मिशन अकम्पलिशमेंट किस तरह से होगी, इन चीज़ों के बारे में हमारे यहाँ कोई प्रोविज़न नहीं है। इसलिए इसकी एग्ज़ाम्पल जो है वो मैं आपको अमेरिका से दूंगी, बेसिकली न्यूयॉर्क से। इस एग्ज़ाम्पल का मुझे याद पड़ता है हमने इस कोर्स में पहले भी ज़िक्र किया था। ये एक योंकर्स बेकरी है।
जिसमें अनएम्प्लॉयबल लोग जो हैं, हमने इस हवाले से इसका जिक्र किया था, जैसे एक्स प्रिजनर्स हैं, जुवेनाइल डिलिंक्वेंट्स हैं, ड्रग एडिक्ट्स हैं, होमलेस हैं, वो लोग जिन्हें रेगुलर बिजनेसेस अपने पास एम्प्लॉय करना पसंद नहीं करते या ये लोग कम्पीट नहीं कर पाते रेगुलर बिजनेसेस की जो फॉर्मल क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनको, तो ऐसे लोगों को ये अपने पास एम्प्लॉय करते हैं। ये एक बेकरी है और उसके साथ एक फाउंडेशन है जो कि नॉट For Profit है। इसको समझने के लिए कि ये मैकेनिज़्म कैसे काम करता है, मैं थोड़ा सा आपको इसकी बैकग्राउंड देती हूँ। इस बेकरी और फाउंडेशन के जो फाउंडर थे वो एक एरोस्पेस इंजीनियर थे। जैसा कि होता है ज़िंदगी में बाज़ औक़ात आपको रेवलेशन होती है कि ये वो काम नहीं है जो आप करना चाहते हैं, तो ये साहब जो थे वो बुद्धिस्ट मॉन्क बन गए, वो प्रीस्ट बन गए और उन्होंने लोगों को योगा और ज्ञान ध्यान और इस तरह की चीज़ों की तरबियत देना शुरू कर दी। उनके पास कौन लोग आते थे ज़्यादातर? वही कोई ड्रग एडिक्ट है, वो एडिक्शन छोड़ना चाहता है, कोई फ्रस्ट्रेटेड यंग पर्सन है जिसको सुसाइडल थॉट्स हैं, वो अपनी ज़िंदगी बेहतर बनाना चाहता है और उन लोगों का ख्याल है कि योगा के ज़रिए से वो अपने आप को एक नॉर्मल और बेहतर ज़िंदगी जो है वो दे सकते हैं। तो यहाँ से इन साहब ने ये अपनी फाउंडेशन बनाई ग्रे स्टोन फाउंडेशन के नाम से। ये नॉट For Profit ऑर्गेनाइजेशन थी। इसका मकसद लोगों की इंडिविजुअलिटी को बरकरार रखते हुए, उनकी पर्सनल रिस्पेक्ट और इंटेग्रिटी को कायम रखते हुए उन्हें इस काबिल बनाना था कि वो एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकें। It's a huge mission. लोग आपके पास योगा के ज़रिए से जस्ट एडिक्शन छोड़ने के लिए आते हैं, लेकिन आप सोचते हैं कि किस तरह इनकी एक नॉर्मल लाइफ जो है, एक इज़्ज़त वाली ज़िंदगी जो है वो बहाल की जा सके। और फाउंडेशन के तौर पे ग्रे स्टोन जो है उनके पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थी इन लोगों को नॉर्मल लाइफ की, जो एक न्यूयॉर्क जैसे शहर में रिक्वायरमेंट होती है, काम, इनकम, अर्निंग, वो प्रोवाइड करने की। ये लोग दूसरे लोगों से, दूसरी ऑर्गेनाइजेशन से रिक्वेस्ट करते थे, बिजनेसेस, शॉप्स इधर उधर, लेकिन लोग रिलक्टेंट थे। बिजनेसेस रिलक्टेंट होते हैं किसी ड्रग एडिक्ट को एम्प्लॉय करने पे, किसी एक्स प्रिजनर को एम्प्लॉय करने पे। तो उसका हल इन लोगों ने ये सोचा, ग्रे स्टोन फाउंडेशन ने, कि अपनी एक बेकरी कायम की। उस बेकरी में ये सारे लोग जो हैं वो काम करते थे। पहले उनको बहुत हाई एंड जो रेस्टोरेंट्स और होटल्स हैं उनके शेफ़ ट्रेनिंग देते थे।
बेकरी जो है वो वहाँ पे फिर वो लोग मुख्तलिफ़ काम करते थे, शेफ़ का काम, वेटर का काम, प्रोडक्शन लाइन में या सप्लाई लाइन में, कहीं भी जहाँ जिसकी कोई महारत थी या जिसका इंटरेस्ट था वो उस बेकरी को चलाते थे। आहिस्ता आहिस्ता ये बिज़नेस इतना ज़्यादा जो है उससे रेवेन्यू आने लगा कि बहुत सारे लोग जो बेकरी में एम्प्लॉयड नहीं भी थे और जो ग्रे स्टोन फाउंडेशन के पास सिर्फ अपनी स्पिरिचुअल हीलिंग या रिकवरी के लिए आते थे, ग्रे स्टोन फाउंडेशन उनको भी हेल्प कर सकती थी। अब ये जो बेकरी है ये वेरी वेल नोन है न्यूयॉर्क में। अगर आप हाई एंड रेस्टोरेंट्स में या किसी अच्छी बेकरी का पता पूछे तो उसमें ये नाम भी आता है। तो इसको पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए था, क्योंकि ये ग्रे स्टोन फाउंडेशन के जो क्लाइंट्स हैं उनको उनकी ज़रूरियात पूरा करती है। लेकिन फाउंडर्स ने इसको सब्सिडरी रखा, फाउंडेशन को अवलियत दी, क्योंकि उनका बुनियादी मकसद प्रॉफिट अर्निंग नहीं है। उनका बुनियादी मकसद इंसानों की, ख़ास तौर पर ऐसे इंसानों की जो मार्जिनलाइज्ड हैं, जो माशरे से एक्सक्लूडेड हैं, जो किसी गलती किसी वजह से आम लोगों के साथ शामिल नहीं हैं मेन स्ट्रीम में, चूँकि उनकी बहाली है, तो उन्होंने उस मिशन को अव्वल रखा, उसे पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन करार दिया और बेकरी या जो For Profit बिजनेस था उसे सब्सिडरी करार दिया। बेकरी से जितना प्रॉफिट आता है वो लोगों को, जो उसके एम्प्लॉयीज़ हैं, उनकी ज़रूरियात पूरी करने के बाद, उनके वेजेस, टैक्स देने के बाद, वो Nonprofit जो उसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है उसमें ख़र्च होता है। इस तरह का जो अरेंजमेंट होता है, ये जो हाइब्रिड ऑर्गेनाइजेशन है, not For Profit parent और For Profit subsidiary, इसमें अमेरिकन लॉ के मुताबिक दोनों की टैक्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अलग हैं। जो For Profit subsidiary है उसे अपने टैक्सेस पे करने के बाद जो इनकम है वो Not For Profit को देनी है, चैनल करनी है। Not For Profit को अपनी टैक्स एग्जम्पशन अलग लेनी है। इसी तरह दोनों के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं जो उनको रन करते हैं वो एक आध ओवरलैप के अलावा अलग अलग होने चाहिए, क्योंकि एक का मकसद जो है वो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन है, वो बिल्कुल मुख्तलिफ अप्रोच के लोग होंगे, और दूसरे का मकसद जो है वो सोशल सर्विसेज की डिलीवरी है, वहाँ पे और तरह के लोग होंगे और तरह के डिसीजन मेकर्स होंगे। अलग अलग बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, अलग अलग टैक्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, तो बिल्कुल अलग अलग एंटिटीज़ हैं। अगरचे Not For Profit जो है वो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है और For Profit जो है वो सब्सिडरी है। Thank you.